नमस्कार दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे वर्ष 2020 में वट सावित्री का व्रत कब रखा जाएगा, कब रखा जाता है, वट सावित्री व्रत की पूजा की विधि क्या है, महत्व क्या है, किस लिए लोग वट सावित्री का व्रत करते हैं, पूजन की सामग्री क्या है, संपूर्ण जानकारी दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो वट सावित्री का व्रत ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि के दिन मनाई जाती है, व्रत रखा जाता है। और जो व्रत ज्येष्ठ मास के पूर्णिमा को रखा जाता है उसे वट पूर्णिमा व्रत कहते हैं। बहुत लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि वट सावित्री का व्रत पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, लेकिन नहीं, वट सावित्री का व्रत अमावस्या तिथि के दिन रखा जाता है और जो पूर्णिमा के दिन रखा जाता है उसे वट पूर्णिमा व्रत कहते हैं। तो मैं आज vat savitri vrat जो ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को रखा जाता है उसके बारे में विस्तृत जानकारी दूंगी। vat savitri vrat सौभाग्य की कामना की दृष्टि से बहुत ही शुभ फलदायी रहता है। सुहागिन महिलाएं वट सावित्री का व्रत रखती हैं। बट का मतलब होता है बरगद का पेड़। बरगद एक विशाल पेड़ होता है, इसमें कई जटाएं निकली होती है। इस व्रत में बट का बहुत महत्व है। कहते हैं इसी पेड़ के नीचे सावित्री ने अपने पति को यमराज से वापस पाया था। सावित्री को देवी का रूप माना जाता है। हिंदू पुराण के अनुसार बरगद के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास माना जाता है। मान्यता के अनुसार ब्रह्मा वृक्ष की जड़ में, विष्णु इसके तने में और शिव ऊपरी भाग में रहते हैं। यही वजह है कि यह माना जाता है कि इस पेड़ के नीचे बैठकर पूजा करने से हर मनोकामना पूर्ण होती है। vat savitri vrat सभी सुहागिन महिलाओं के लिए बेहद खास और महत्वपूर्ण होता है। शास्त्रों के अनुसार vat savitri vrat की कथा सुनने मात्र से मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस दिन वट वृक्ष की पूजा करने से घर में सुख, शांति, धन लक्ष्मी का वास होता है। वट वृक्ष में तीनों देवों का वास होता है, जैसा कि मैंने बताया। कहते हैं कि वट वृक्ष में कई रोगों को नाश करने की क्षमता होती है। साथ ही इस व्रत के शुभ प्रभाव से महिलाओं को अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है। तो चलिए जानते हैं कि vat savitri vrat की पूजन की सामग्री क्या है। तो सौभाग्य प्राप्ति के लिए रखे जाने वाले vat savitri vrat की पूजन सामग्री के रूप में सावित्री सत्यवान की मूर्तियाँ, बांस का पंखा, कलावा, धूप, दीप, घी, कपड़ा, भींगे हुए काले चने, फल, फूल, जल से भरा हुआ पात्र, रोली, सुहाग का सामान, दक्षिणा आदि चीज़ों की आवश्यकता होती है।
पूजा की विधि क्या है? तो vat savitri vrat की पूजा विशेषकर वट वृक्ष के नीचे ही की जाती है। प्रातःकाल स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेकर सोलह श्रृंगार करके एक बांस की टोकरी में सारे पूजन सामग्री को रखकर शुभ मुहूर्त में वट वृक्ष के नीचे जाती हैं महिलाएं एक टोली बनाकर। सिंदूर, रोली, फल, फूल, अक्षत, चना, मिठाई से सावित्री, सत्यवान और यमराज की पूजा करती है। वृक्ष में जल चढ़ाकर कुमकुम अक्षत चढ़ाए जाते हैं। सूत के धागे को वट वृक्ष के पाँच, सात या ग्यारह चक्कर लगाते हुए उसे लपेटा जाता है। हर परिक्रमा पर एक चना वृक्ष पर चढ़ाई जाती है। चना आप नहीं चढ़ाते हैं तो मूंगफली के दाने भी चढ़ाए जाते हैं। बहुत सी महिलाएं मूंगफली के दाने चढ़ाती हैं, लेकिन यहाँ पर चना जो होता है वो मुख्य पूजन सामग्री होता है। वट वृक्ष का पत्ता बालों में महिलाएं लगाती है। पूजा के बाद कथा अवश्य सुनी जाती है, चाहे तो महिलाएं एक दूसरे को सुनाएं, नहीं तो किसी पुजारी को बैठा के पुजारी से कथा सुने। सुहागिन महिलाओं को सुहाग की सामग्री देती है या किसी पंडित को फिर दक्षिणा देती है। पूजन के बाद अपने घर वापस आकर पति को रोली और अक्षत लगाकर चरण स्पर्श कर प्रसाद मिष्ठान वितरित करना चाहिए। तो वर्ष 2020 में वट सावित्री का व्रत 22 मई दिन शुक्रवार के दिन रखा जाएगा। अमावस्या तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी, सारा डिटेल्स मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.